Hello everyone, welcome to MM Academy. मैं हूं शशांक लखेरा। अब आपने सुन लिया होगा कि इमरान खान ने रिसेंटली एक रैली कंडक्ट की और यहाँ पे भारत का एक वीडियो क्लिप जो है दिखाया गया। अब भारत का वीडियो क्लिप था एस जयशंकर का। एस जयशंकर कौन है? वो हमारे फॉरेन एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं। और देखो इन्होंने जो है बेसिकली इनसे एस जयशंकर से यहाँ पे पूछा गया था कि भाई भारत जो है बिल्कुल यहाँ पे यूरोप के समर्थन में नहीं है, मतलब रशिया यूक्रेन वॉर चल रहा था और यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि हम जो है रशिया से यहाँ पे ऑयल को परचेज कर रहे थे। एस जयशंकर ने यहाँ पे रिप्लाई दिया, बहुत ही अच्छा रिप्लाई दिया। उन्होंने यहाँ पे ये कहा कि भैया देखो, जब आप खुद मतलब यूरोप खुद यहाँ पे गैस परचेज कर रहा है रशिया से, तो अगर ऑयल परचेज कर रहा है तो आपको दिक्कत क्या है। अब देखो इसी को इमरान खान ने अपनी रैली में यहाँ पे यूज़ किया। देखो इमरान खान जो है आज के समय पूरी जनता को कब्जे में करके रखे हुए हैं, मतलब काफ़ी हद तक आपको pakistan में इमरान खान के सपोर्टर देखने को मिलेंगे। अब देखो इमरान खान लगातार भारत की पॉलिसी को जो है यहाँ पे प्रेज कर रहे हैं कि भारत की पॉलिसी जो है बहुत अच्छी है। इसके पहले भी इन्होंने यहाँ पे ये कहा था अपनी रैली में कि इंडिया की फॉरेन पॉलिसी जो है बहुत अच्छी है, इनके लोगों के लिए है, ये बेसिकली बाइंड नहीं है, ये अपने डिसीजन जो है खुद यहाँ पे लेते हैं। लेकिन अगर हम pakistan की बात करें तो pakistan में ऐसा कुछ आपको बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा। और देखो जिस तरीके की सिचुएशन बन रही है pakistan में, बिल्कुल जो है सिविल वॉर की स्थिति बन रही है। मैं आपको बता दूं कि देखो balochistan में ऑलरेडी प्रोटेस्ट हैं, यूनाइटेड नेशंस का व्हीकल रोक दिया था अभी रिसेंटली, जो है हमने वीडियो भी बनाया था। इसके अलावा मैंने जो टाइटल रखा था वो था ह्यूज protest in pakistan. आप सर्च करना, आपको जो है वीडियो मिल जाएगा कि pakistan में किस तरीके से प्रोटेस्ट हो रहे हैं। अब देखो हुआ क्या कि कुछ ही दिन पहले इन्होंने यहाँ पे ये अनाउंस किया तेरह अगस्त को कि भैया हम जो है पाकिस्तानी को, मतलब pakistan के जो लोग हैं उनको इनवाइट करते हैं कि भैया हकीकी आज़ादी जलसा, जिसको ये ट्रू फ्रीडम कहा जाता है, मतलब हिंदी में आप इसको ट्रू फ्रीडम कहोगे, इसको इन्होंने जो है कंडक्ट किया तेरह अगस्त को कि हम जो है अपनी जो सेवेंटी फिफ्थ जो एनिवर्सरी है उसको यहाँ पे बनाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे इन्होंने बात करी हकीकी आज़ादी की, बेसिकली जिसको जो है ट्रू फ्रीडम कहा जाता है। अब देखो बहुत सारे लोग इकट्ठे हुए। अब इन्होंने इसी रैली में इमरान खान ने क्या किया कि एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर जो हमारे एस जयशंकर है उनकी वीडियो क्लिप जो है यहाँ पे दिखा दी। अब देखो इन्होंने यहाँ पे ये भी कहा कि देखो भारत की फॉरेन पॉलिसी कितनी अच्छी है, भारत जो है अपने डिसीजन यहाँ पे खुद लेता है, यूरोप पे डिपेंडेंट नहीं है, रशिया पे डिपेंडेंट नहीं है, भारत अपने डिसीजन खुद लेता है। लेकिन pakistan की सरकार कुछ नहीं करती। pakistan में महंगाई दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, पेट्रोल जो है आपको दो सौ के ऊपर देखने को मिलेगा और महंगाई जो है pakistan में बहुत ज़्यादा, और यहाँ के लोग भी काफ़ी हद तक बहुत ज़्यादा परेशान हैं। अब देखो इसके बाद होता क्या है कि ऑलरेडी चौदह अगस्त को, जिस दिन pakistan का आज़ादी डे है, मतलब जिस दिन pakistan अपना इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट करता है, balochistan में मतलब बलोच जो प्रोटेस्ट हैं वो देखे गए जर्मनी में चौदह अगस्त को मार्क करने के लिए, और इसको ब्लैक डे जो है सेलिब्रेट किया गया। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो सिर्फ जर्मनी में ही नहीं, लंदन का जो हाई कमीशन है, मतलब pakistan का जो हाई कमीशन है लंदन में, वहां भी ब्लैक डे सेलिब्रेट किया गया। तो balochistan के जो लोग हैं, मतलब बलोच जो लोग हैं, उन्होंने मेजर जो है प्रोटेस्ट करे हैं। अब देखो एक तरफ तो देश यहाँ पे आज़ादी दिवस मना रहा था, चौदह अगस्त को pakistan अपना जो है आज़ादी दिवस मना रहा था, लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर आप देखोगे तो मेजर प्रोटेस्ट देखने को मिल रहा है। और ये सब देखते हुए मैं आपको बता रहा हूँ कि pakistan में बहुत बेकार स्थिति जो है आने वाली है। लोग जो है बिल्कुल यहाँ पे सड़क पे उतरेंगे और कुछ ना कुछ जो है ज़रूर करेंगे। आगे जो है काफ़ी कुछ आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा, देखेंगे। उसके पहले अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप हमारे स्मार्ट कोर्सेज कर सकते हो। आपको सिंपली करना क्या होगा, आपको डाउनलोड करना है, फिर आपको साइन अप करना है। आप दो वीडियोस लेक्चर देख सकते हो, Demo lectures होंगे, फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेस करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन में आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा themmacademy1@gmail.com ये हमारी वेबसाइट है, आप वेबसाइट पर भी लॉगिन कर सकते हो। ना देखो, फर्स्ट ऑफ ऑल pakistan के जो एक्स प्राइम मिनिस्टर है, former prime minister Imran Khan, उन्होंने एक बार फिर जो है भारत की फॉरेन पॉलिसी की बहुत ज़्यादा तारीफ करी। क्यों? क्योंकि भारत की जो पॉलिसी है, इनका यहाँ पे ये कहना है कि भारत की जो पॉलिसी है वो वहाँ के लोगों के लिए है, मतलब वो इंडिपेंडेंट अपने डिसीजन लेते हैं। ऐसा नहीं है कि यूरोप जो है रशिया पे यहाँ पे प्रेशर बना रहा है, यूरोप जो है यूक्रेन को यहाँ पे सपोर्ट कर रहा है तो हम क्या करेंगे, हम भी जो है यहाँ पे सपोर्ट करने लगेंगे। नहीं, भारत ऐसा बिल्कुल भी नहीं कर रहा। भारत ने जो है रशिया का यहाँ पे सपोर्ट किया, लेकिन हाँ यहाँ पे हमने जो है अपोज भी किया कि भैया वॉर नहीं होना चाहिए, हम जो है बिल्कुल पीस चाहते हैं। अब देखो, pakistan के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ने, इमरान खान ने इसी वीडियो को यहाँ पे यूज किया, ठीक है। उन्होंने इसी वीडियो को, जो हमारे एस जयशंकर साहब का वीडियो है, उसको जो है यहाँ पे प्ले किया रैली में, और उन्होंने बताया देखो कि भैया इंडिया जो है रशिया से यहाँ पे ऑयल खरीद रहा है। क्यों? क्योंकि वो उनकी लोगों के इंटरेस्ट के लिए है, मतलब उनको सस्ते दाम पे मिल रहा है इसलिए वो यहाँ पे खरीद रहा है। लेकिन pakistan की सरकार में इतना दम ही नहीं कि pakistan की सरकार जो है ऐसा कुछ कर पाए, और कंटिन्यूसली इन्फ्लेशन जो है बढ़ता ही जा रहा है। देखो कहीं ना कहीं इमरान खान के अंदर गुस्सा बहुत ज़्यादा है, क्योंकि इमरान खान को यहाँ पे ये लगता है कि अमेरिका ने जो है इनकी सरकार गिरा दी, और देखो कहीं ना कहीं ये बात सही भी है। देखिए इसके कोई एविडेंस तो नहीं है, लेकिन हाँ मैं ये कहूँगा कि अमेरिका ऐसा कर ज़रूर सकता है। अमेरिका जो है यहाँ पे पैसे दे देगा अपने सांसदों को और बिल्कुल जो है इनकी सरकार यहाँ पे गिर जाएगी, इसमें कोई बड़ी बात है नहीं। अब देखो यहाँ पे इंडिया की जो पॉलिसी है वो जो है इनके लोगों के लिए है। इसके अलावा अगर हम बात करें pakistan की, तो pakistan की सरकार कभी भी ऐसा नहीं कर सकती। क्यों? क्योंकि pakistan की सरकार, इमरान खान का यहाँ पे ये कहना है कि pakistan की सरकार जो है फॉरेन के लोगों से यहाँ पे डरती है, मतलब अमेरिका से डरती है, इस वजह से ये अपनी पॉलिसी को जो है इंडिपेंडेंट नहीं कर पा रहे हैं। और कहीं ना कहीं आप देखोगे तो pakistan के लोग भी जो है बहुत ज़्यादा परेशान हैं। ये खुल के यहाँ पे ये कहते हैं कि pakistan की स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब है, लेकिन भारत की स्थिति जो है आपको बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। अब देखो ये जो पूरा वीडियो प्ले हुआ ना, इसके बाद जो है pakistan में स्थिति बिगड़ गई। और मैं आपको दूसरी चीज़ बता दूं कि ऑलरेडी balochistan में आपको प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। balochistan में क्या हुआ उस पर कई सारे मैंने वीडियो बनाए कि pakistan में बहुत ही ह्यूज लेवल के प्रोटेस्ट देखे गए। इसके अलावा एक आर्मी का हेलीकॉप्टर भी शूट डाउन कर दिया, इस पर भी मैंने वीडियो बनाया था कि किस तरीके से जो pakistan के आर्मी के ऑफिसर्स हैं, पाँच या छः ऑफिसर जो है यहाँ पे मारे गए। और देखो छोटे मोटे ऑफिसर नहीं थे, ये सब हाई रैंक के ऑफिसर थे। तो मेनली अगर आप देखोगे तो pakistan जो है आपको टूटता हुआ नजर आएगा। balochistan में तो प्रोटेस्ट चल ही रहे हैं, balochistan के लोग तो यहाँ पे चाहते ही हैं कि हम जो है बिल्कुल pakistan से अलग हो जाएं। और देखो balochistan अगर pakistan से अलग हो गया ना तो pakistan को बहुत ही ज़्यादा नुकसान होगा। अब वो नुकसान कैसे होगा? क्योंकि balochistan जो है काफ़ी रिच है, pakistan बहुत सारा पैसा वहाँ से कमाता है क्योंकि वहाँ से जो है गैस निकलती है, तो काफ़ी सारी गैसेस जो है ये यहाँ पे बेच देते हैं। तो पैसा जो है ये balochistan से कमाते ज़रूर हैं, लेकिन ये पूरा पैसा जो है इस्लामाबाद, कराची और भी जो इनके शहर है वहाँ पे ये लगाते हैं। और balochistan के लोग भी जो है बहुत ज़्यादा परेशान हैं। क्यों परेशान हैं? क्योंकि balochistan के लोग यहाँ पे ये कहते हैं कि pakistan के आर्मी वाले आते हैं और हमारे जो माँ बाप हैं उनको यहाँ पे मार देते हैं, कई साल हो गए हमारे माता पिता नहीं मिले, उनका जो है पता ही यहाँ पे नहीं चल रहा। इसके अलावा देखो कहीं ना कहीं ये लोग गलत व्यवहार भी करते हैं, मतलब जो लड़कियां उनके साथ गलत भी यहाँ पे करते हैं। तो इस तरीके के आरोप जो हैं बिल्कुल pakistan की सरकार पर, pakistan की आर्मी पर बिल्कुल यहाँ पे लगते रहते हैं। तो balochistan के जो लोग हैं वो कंटिन्यूसली यहाँ पे प्रोटेस्ट कर रहे हैं। और देखो आने वाले समय में बिल्कुल जो है pakistan में आपको सिविल वॉर की स्थिति बिल्कुल देखने को मिलेगी। जिस तरीके की सिचुएशन बन रही है ना, pakistan की स्थिति जो है बहुत ज़्यादा खराब होने वाली है। महंगाई ऑलरेडी बहुत ज़्यादा है, लोगों में गुस्सा वैसे ही है, और अगर थोड़ी सी भी दिक्कत हुई तो उसके बाद जो है ये जो लोग यहाँ पे प्रोटेस्ट कर रहे हैं ना, ये संसद पे जो है बिल्कुल यहाँ पे घुस जाएंगे और फिर जो है तोड़फोड़ शुरू हो जाएगी। तो आने वाले समय में देखना होगा कि pakistan में हो गया क्या। एट लास्ट आई होप कि आपको जो है इस वीडियो में काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। आप अपने ओपिनियन लिखिएगा ज़रूर। इसी के साथ ये तंत्र इस वीडियो का सुनने के लिए बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।